नमस्ते फ्रेंड्स, Om Shri Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाई हूँ super tasty, super healthy, amazing लाजवाब सी recipe कच्चे आम का खट्टा मीठा सा मुरब्बा। इस कड़कती धूप गर्मी में आपको बचाएगा, ठंडक देगा, बच्चों और बड़ों को रखेगा सेहतमंद। फ्रेंड्स ट्राई ज़रूर कीजिएगा। recipe पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। तो यहाँ पे हमने लिया है एक किलो तोतापुरी आम। आम को हमने रात भर भिगा के रख दिया था पानी में। अब हम आम को निकाल लेंगे। फ्रेंड्स आपके शहर में जो भी आम हो आप ले सकते हैं, बस आम पल्प वाला होना चाहिए, अच्छे से गूदा वाला होना चाहिए, रसीला होना चाहिए। तो पानी को हम अच्छी तरह से पोंछ देंगे टाबिल से, आम में बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए। तो इसी तरह सभी आम को हम पोंछ देंगे और फिर रख देंगे फैन के नीचे 10 से 15 मिनट के लिए। इससे क्या होगा कि जो भी आम में पानी लगा रहेगा अच्छे से सूख जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने सवा किलो आम लिया है, इसलिए हम एक आम को निकाल देंगे। चार आम को हम recipe में लेंगे। अगर कोई आम ख़राब होगा तो हम इसको वापस शामिल करेंगे, नहीं तो हम साइड में रखेंगे। अब आम के आगे का पार्ट हम इस तरह नाइफ से कट कर देंगे और छिलनी से आम को छील लेंगे। अगर आपके पास पीलर है, जो भी अवेलेबल हो, आप उससे छील सकते हैं। तो इसी तरह सभी आम को हम छील लेंगे। तो ये लीजिए सभी आम यहाँ पे छिल गए हैं। तो अब आम को हम कट करेंगे। तो यहाँ पे हम आम लेंगे और इस तरह सीधा रखेंगे और पार्ट में कट कर लेंगे। आपको जैसे भी जमे आप आम कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए जो भी कचरा गोही थोड़ी लगी रहेगी आम में, इस तरह हम क्लीन कर लेंगे। और ये देखिए इस तरह गोही निकल गई है तो हम इसको साइड में रख देंगे। अब आम के हम इस तरह दो पार्ट करेंगे और फिर पीस में हम इस तरह कट कर लेंगे। आप अपने पसंद के हिसाब से आम के पीस कट कर सकते हैं, छोटे या बड़े साइज में। तो इसी तरह सभी आम को हम कट कर लेंगे। तो ये लीजिए सभी आम यहाँ पे कट हो गए हैं। तो अब यहाँ पे हम लेंगे कढ़ाई और आम को डाल देंगे। तो ये लीजिए आम को हमने डाल दिया है। अब आम में हम चीनी डालेंगे। तो एक किलो आम है तो यहाँ पे हम एक किलो चीनी लेंगे, लेकिन यहाँ पे हम तीन कप ही चीनी डालेंगे क्योंकि आम में छिल के गोही निकल गए हैं, तो इसलिए एक कप चीनी हम यहाँ पे नहीं डालेंगे। एक किलो में चार कप चीनी होती है। तो यहाँ पे हम चीनी को अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो गुड़ और चीनी से बना सकते हैं, या तो खाली गुड़ से बना सकते हैं मुरब्बे को, या तो पूरा चीनी से बना सकते हैं, या तो मिश्री से भी बना सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम ढक देंगे। अगर आप चाहें तो पीस के चीनी डाल सकते हैं, प्रोसेस जल्दी हो जाएगा। अगर आप अक्खी चीनी डालेंगे तो एक से डेढ़ घंटे टाइम लगेगा चीनी को घुलने के लिए। तो यहाँ पे डेढ़ से दो घंटे हो गए हैं, चीनी यहाँ पे अच्छे से घुल गई है। अब हम चलते हैं गैस की ओर। जो भी हमने पहले प्रोसेस किया था, कढ़ाई को हमने किचन के प्लेटफॉर्म में ही रखा था, गैस में नहीं रखा था। इस बात का आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। अब हम गैस में कढ़ाई को रख देंगे, गैस की फ्लेम हाई रखेंगे और अच्छे से पकाएंगे। तो ये लीजिए देखिए यहाँ पे चाशनी कितनी पतली हो गई है। तो इस स्टेज में हम डालेंगे दो पिंच हल्दी पाउडर। इससे क्या होगा, बढ़िया सा कलर आ जाएगा। जैसे ही चाशनी में उबाल आने लगेगा, गैस की फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे। हम हाई फ्लेम में बिल्कुल नहीं पकाएंगे, नहीं जल्दी से चाशनी बन जाएगी, आम कच्चे रह जाएंगे। इस बात का खास ध्यान दीजिएगा कि हमें चाशनी में पानी नहीं डालना है, चाशनी में ही आम को पकाना है।
थोड़ा सा यहाँ पे हम काला नमक डाल देंगे। अगर आपके पास काला नमक अवेलेबल नहीं है तो आप सादा नमक भी डाल सकते हैं। 10 से 12 केसर के धागे डाल देंगे, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अगर है आपके पास तो ज़रूर डालिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। अब इसी के साथ यहाँ पे हम डाल देंगे पाँच से छः इलायची, जिनको हमने छील लिया है, छिलकों के साथ ही डाल देंगे। अब यहाँ पे हम डालेंगे आधा नींबू का जूस। इससे क्या होगा कि चाशनी में बिल्कुल क्रिस्टल नहीं आएंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पे हमने जूस को डाल दिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और स्टेयर करते रहेंगे और हम चाशनी को पकाते रहेंगे। तो बस स्टेयर करते जाएंगे और पकाते जाएंगे। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। अब यहाँ पे हम डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे हमने लिया है 10 से 12 काजू, 10 से 12 बादाम, जिनको हमने दो पीस में कट कर लिया है। अगर आपको पसंद है तो डालिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। लेकिन ड्राई फ्रूट्स डालने से मुरब्बा सुपर हेल्दी सुपर टेस्टी बनता है। छोटा सा टुकड़ा यहाँ पे हमने दालचीनी का डाल दिया है। एक तिहाई छोटी चम्मच लाल मिर्च डाल देंगे। तो अगर आपको तीखा पसंद है तो डालिएगा, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम नहीं डाल रहे हैं। मिक्स करेंगे और जब तक हम पकाएंगे चाशनी को, जब तक कि एक तार की चाशनी ना बनने लगे। तो ये लीजिए, कलर टेक्सचर सिल्की स्मूथ शहद के जैसा आम भी पक गया है, चाशनी भी पक के रेडी है। हम आपको चेक करके दिखाते हैं। चम्मच में चाशनी लेंगे, ठंडा होने देंगे, फिर चेक करेंगे। तो ये लीजिए, एक तार की चाशनी बन गई है। तो गैस की फ्लेम बंद करेंगे, मुरब्बे को बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे, हाफ ढक देंगे, पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। तो ये लीजिए, सुपर टेस्टी सुपर हेल्दी मुरब्बा ठंडा होके रेडी। आप देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है। तो अब हम जार में करेंगे ट्रांसफ़र। तो सबसे ज़रूरी बातें, जो भी जार में आप ट्रांसफ़र करें सबसे पहले धो लें, अच्छी तरह से सुखा लीजिए। सजेस्ट करूंगी मैं, आप कांच का जार ही लें या तो फिर चीनी मिट्टी का जार लें जिसमें मुरब्बे को ट्रांसफ़र करें। जिस भी चम्मच से करें, बिल्कुल सूखा हुआ चम्मच लीजिएगा, बिल्कुल चम्मच गीला नहीं होना चाहिए। तो छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपके मुरब्बे अचार सालों साल चलेंगे। तो ये लीजिए, सुपर टेस्टी सुपर यम्मी मुरब्बा बन के रेडी है। तो आप बनाइए, फैमिली को खिलाइए। recipe पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए बाय बाय।